हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए मीन की एक नई वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आप लोगों को मीन के मेथड्स के बारे में बताने वाली हूँ। तो मीन के भाई आपको तीन मेथड्स पढ़ने हैं, ठीक है। मीन के तीन मेथड्स आपको पढ़ने हैं। पहला रहेगा आपका Direct method, ठीक है, पहला Direct method. दूसरा रहेगा अज्यूम्ड मीन मेथड और तीसरा रहेगा स्टेप डेविएशन मेथड, ठीक है। आपको ये तीन मेथड पढ़ने, तीन मेथड्स पढ़ने हैं जो भी आपके डेटा के ऊपर फॉल करेगा कि आपको कौन सा मेथड यूज करना है, ठीक है। तो आज मैं आपको Direct method यूज करना बताऊंगी कि Direct method आपको कब लगाना है। इसको भी लगाने के दो तरीके हैं। एक तो जब आपको सिंपल डेटा दिया रहेगा, ठीक है, जब आपको सिंपल डेटा दिया रहेगा, और एक जब आपको क्लास मार्क वाला डेटा दिया रहेगा, तो तब हम Direct method को कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे उस फॉर्मूले का यूज करेंगे, ये इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना, Direct method को कैसे यूज करते हैं जानने के लिए। तो अभी के लिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन मैं मैंने इधर लिख दिया है, क्वेश्चन पढ़ो। Find the mean of the following distribution which gives the scores obtained by students in an examination. ये बोल रखा है, एक डेटा दे रखा है जिसमें बच्चों ने कितने मार्क्स लिए हैं उसका डेटा दिया गया है, तो आपको मीन निकाल के देना है। तो मीन निकालने के लिए ये आपका डेटा रहेगा। जब आपका डेटा बिल्कुल सिंपल रहे कि भाई यहाँ कुछ मार्क्स हैं, ठीक है, और आपको जैसे कुछ स्टूडेंट्स दे रखे हैं, जब जब आपके पास ये नॉर्मली छोटा डेटा रहेगा, छोटा डेटा रहेगा तो आप क्या करेंगे, आपको Direct method यूज कर लेना है। तो उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी एक टेबल की। एक टेबल बना लेना, ठीक है, एक टेबल इधर बना लेते हैं। सबसे पहले लिख लिया इसमें मैंने मार्क्स, दूसरा मैंने लिख लिया नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। अच्छा, जो भी आपके number of this number of that होगा वो हमारी फ्रीक्वेंसी होती है, और उसके अलावा जो बच गया that is are x, वो हो गया हमारा एक्स। और यहाँ पे तीसरा कॉलम बनेगा हमारा एफ एक्स का, मतलब कि दोनों की मल्टीप्लाई, दोनों की मल्टीप्लाई, ठीक है। अभी डेटा को लिख लो। सबसे पहले पच्चीस, पच्चीस मार्क्स लाने वाले बीस बच्चे, ठीक है, फोर्टी थ्री मार्क्स लाने वाले एक बच्चा, थर्टी एट मार्क्स लाने वाले चार बच्चे, फोर्टी टू मार्क्स लाने वाले दो बच्चे, थर्टी थ्री मार्क्स लाने वाले पंद्रह बच्चे, ठीक है, ट्वेंटी एट मार्क्स लाने वाले चौबीस बच्चे, ट्वेंटी नाइन मार्क्स लाने वाले ट्वेंटी एट बच्चे हैं, और बीस मार्क्स लाने वाले छह ही बच्चे हमारी क्लास में, ठीक है। अब इनकी कर देना मल्टीप्लाई। अब इनके आपस में आप क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। तो पहले वाले का कितना आ जाएगा, पच्चीस गुना बीस पाँच सौ, पच्चीस गुना बीस पाँच सौ, ठीक है। अगला अगर मैं लिखूंगी forty three into one forty three, next thirty three sorry thirty eight multiplied by four, तो कितना आ गया one fifty two, one fifty two, forty two into two कितना हो गया एटी फोर। इन दोनों की मैंने मल्टीप्लाई की तो ये आ गया मेरा फोर नाइन्टी फाइव। फिर इन दोनों की मैंने मल्टीप्लाई की तो ये आ गया मेरा सिक्स सेवेंटी टू। फिर इन दोनों की मल्टीप्लाई की तो ये आ गया मेरा आठ सौ बारह, और लास्ट में बीस गुना छः तो ये आपको पता ही है एक सौ अस्सी। अब इनका कर लो सम, इनका कर लो सम।
इनका जब मैं सम करूंगी, आप लोग सम कर लेना, टू नाइन थ्री एट आ जाएगा। और फ्रीक्वेंसी की भी सम की आपको जरूरत पड़ेगी, तो इसका सम आ गया हंड्रेड। बस अब यहाँ पे आपको मीन का फॉर्मूला लगा देना है, मीन का फॉर्मूला लगा देना है। मीन का फॉर्मूला बोलता है sigma F x divided by sigma F. अच्छा, सिग्मा किस बला का नाम है? सिग्मा है सम का नाम, मतलब सिग्मा का मतलब क्या है? सम। तो sum of frequency multiplied by x. तो एफ एक्स का जो सम बनेगा लास्ट में, मतलब ये जो मेरा सम बना है ये और डिवाइडेड बाय फ्रीक्वेंसीज का सम, ये मेरा फ्रीक्वेंसी का सम, बस। तो ये लिख दिया two nine three eight divided by hundred. तो ये तो सबसे आसान डिवाइड होती है, ये दो जीरो है तो दो डिजिट पहले पॉइंट लग जाएगा, मतलब इधर आ जाएगा, तो ये आंसर आ जाएगा twenty nine point three eight. ये मेरा आंसर हो गया, मीन हो गया, ठीक है, ये मेरा मीन हो गया। समझ में आया? ये मेरा सिंपल डेटा, ये मैंने क्या बताया, जब आपको सिंपल डेटा आपको दे रखा होगा। अब मैं जानूंगी कि जब क्लास मार्क वाला डेटा दिया होगा तब वहां पे हम Direct Method को कैसे यूज करेंगे। देखो ये आपका example हो गया, ये आपका example है। इसमें क्या निकालना है, मीन निकालना है, हमें डेटा दे रखा है। ये आपको क्लास इंटरवल दे रखा है, ठीक है, क्लास इंटरवल दे रखा है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं, ठीक है। दस से बीस मार्क्स लाने वाले दो बच्चे हैं, पच्चीस से चालीस के बीच मार्क्स लाने वाले तीन बच्चे हैं, चालीस से पचपन के बीच मार्क्स लाने वाले सात बच्चे हैं। तो ये आपको डेटा दे रखा है, इसका यूज करना है और टेबल बना के मीन निकाल लेना। तो सबसे पहला काम होगा हमारा टेबल बना लेना। तो टेबल बना लो सबसे पहले। टेबल में बनाऊं, पहला मेरा क्लास इंटरवल, पहला मेरा क्लास इंटरवल, ठीक है। दूसरा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो इसको मैं डायरेक्ट फ्रीक्वेंसी लिख दूँ तो कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल ठीक है। तो ये दे रखा है दस से पच्चीस, कितने फ्रीक्वेंसी दो, पच्चीस से चालीस फ्रीक्वेंसी तीन, चालीस से पचपन फ्रीक्वेंसी सात, पचपन से सत्तर फ्रीक्वेंसी है मेरी छः, सत्तर से पिचासी फ्रीक्वेंसी है मेरी छः, और पिचासी से हंड्रेड ये भी मेरी फ्रीक्वेंसी है छः। ये बना लेना। अगला जो आपका रहेगा वो रहेगा क्लास मार्क, जिसको हम हमारा एक्स भी बोलते हैं, और जो लास्ट मेरा रहेगा वो रहेगा एफ एक्स। एफ एक्स अभी अभी आपने पढ़ा एफ एक्स के बारे में, ठीक है। अच्छा, क्लास मार्क कैसे निकलेगा? क्लास मार्क निकलता है upper limit plus lower limit divided by two. इन दोनों का सम कर लेना है डिवाइडेड बाय टू। तो देखो दस प्लस पच्चीस डिवाइडेड बाय टू, तो ये आ गया पैंतीस बाय दो, इसका मतलब साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह। अब आपको देखो हर एक को डिवाइड प्लस करके डिवाइड नहीं करना, सिंपल क्या करना है, इसमें देख लो डिफरेंस कितने का है, डिफरेंस कितने का है, डिफरेंस साफ दिख रहा है पंद्रह का। तो इसमें बस प्लस पंद्रह करते जाओ, प्लस पंद्रह करते जाओ, आपको आपका अगला एक्स पता चल जाएगा। इसमें मैं अगर मैं पंद्रह प्लस करूँ तो बत्तीस पॉइंट पाँच, इसको मैं चेक करके दिखाती हूँ। देखो पच्चीस प्लस चालीस डिवाइडेड बाय टू, यही तो बोलता है क्लास मार्क, बिल्कुल। तो ये आ जाएगा मेरा सिक्सटी फाइव बाई टू, जो कि आप डिवाइड करेंगे तो बत्तीस पॉइंट पाँच, बत्तीस पॉइंट पाँच, समझ में आया, ठीक है। तो इसी तरीके से सभी में पंद्रह, इसमें सभी में पंद्रह ऐड करते जाएंगे तो आपको अपना अलग सॉरी नेक्स्ट क्लास मार्क मिल जाएगा। तो अगला आ जाएगा सैंतालीस पॉइंट पाँच। नेक्स्ट बोले तो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, फिर पंद्रह ऐड किया तो मेरा सतहत्तर पॉइंट पाँच, फिर पंद्रह ऐड किया तो नाइन्टी टू पॉइंट फाइव। फिर अब क्या कर लो, ये मेरा एक्स आ गया, ये मेरा एक्स आ गया और ये मेरी फ्रीक्वेंसी है, दोनों के आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगी तो मेरा एफ एक्स आ जाएगा। मल्टीप्लाई करो तो पहला आ गया पैंतीस, फिर अगला अगला है नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव, नेक्स्ट तीन सौ बत्तीस पॉइंट पाँच, तीन सौ बत्तीस पॉइंट पाँच, फिर sixty two point five, sorry sixty two point five multiplied by sixty two point five multiplied by six, तो ये आ जाएगा मेरा तीन सौ पिचहत्तर पॉइंट ज़ीरो। ठीक है, अगला मैंने किया तो ये आ गया मेरे पास तीन सौ, ये आ गया चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ, फिर अगला पाँच सौ पचपन, फिर इन सभी को अगर मैं ऐड कर लूँ, इन सभी को मैं ऐड कर लूँ तो ये आ जाएगा मेरा अट्ठारह सौ साठ, अट्ठारह सौ साठ। ठीक है, और इसके तो मेरे की सम की ज़रूरत नहीं है और इधर मेरे को फ्रीक्वेंसी की ज़रूरत पड़ेगी, फ्रीक्वेंसी की सम की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो आ गया मेरा थर्टी, वो आ गया मेरा थर्टी। बस सिंपल आपको फॉर्मूला अब लगा देना है। फॉर्मूला क्या कहता है मीन का, ये मेरा मीन का साइन होता है, इस तरीके से मैं मीन को डिनोट कर सकती हूँ। तो ये होता है sigma F X divided by sigma F, तो ये आ गया अट्ठारह सौ साठ डिवाइडेड बाई तीस, जीरो से जीरो डायर इसको मैं काटूँ तो ये आ जाएगा sixty two, sixty two, sixty two मेरा मीन आ गया, सिक्सटी टू मेरा मीन आ गया। तो ये हो गया जब आपको क्लास मार्क दे रखा हो, मतलब कि क्लास इंटरवल दे रखा हो, ठीक है, और ये जब आपके पास सिंपल डेटा हो तो तब मीन निकालते हैं। तो ये हो गया मेरा Direct Method का यूज, Direct Method का यूज। तो अगर आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you so much for watching.